Hello friends and my dear student, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे measurement of rate of flow of fluid के बारे में। इसमें हम देखेंगे कि इसका क्लासिफिकेशन क्या है, कौन-कौन से इक्विपमेंट यूज़ होते हैं rate of flow of fluid को कैलकुलेट करने के लिए, और इसमें हम डिटेल में बात करेंगे Orific meter के बारे में। मेरा नाम है मयंक, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे measurement of rate of flow of fluid के बारे में। तो अगर इसके क्लासिफिकेशन की बात करें तो ये तीन पार्ट में है। जो हमारा पहला नंबर है वो क्या है, डायरेक्ट वेइंग और मेजरिंग। इसमें हम क्या करते हैं कि जो भी हमारी पाइपलाइन है और जिसके थ्रू लिक्विड फ्लो कर रहा है उसके एक एंड पे पर यूनिट टाइम में कितना वेट लिक्विड का आता है या कितना वॉल्यूम लिक्विड वहाँ पे आता है, उसके थ्रू हम rate of flow of fluid को कैलकुलेट कर लेते हैं। जो दूसरा मेथड है वो है हाइड्रोडायनेमिक मेथड। इसमें हम जो है orific meter, venturi meter, pitot tube या रोटामीटर के थ्रू हम rate of flow of fluid को कैलकुलेट करते हैं। और जो लास्ट है ये है हमारा तीसरा डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट मेथड। इसमें हम क्या करते हैं कि एक प्लेस से पर यूनिट टाइम में कितना फ्लूइड डिस्प्लेस हो रहा है, कितना फ्लूइड वहाँ से हट रहा है, उस चीज़ को कैलकुलेट करते हुए हम rate of flow of fluid को कैलकुलेट कर लेते हैं। अब हम लोग बात करेंगे Orific meter के बारे में। जब भी हम कोई इक्विपमेंट पढ़ते हैं तो उसमें चार चीज़ों पे हम ध्यान देते हैं। अ, सबसे पहले प्रिंसिपल, वो किस सिद्धांत पे काम करता है, उसका कंस्ट्रक्शन, वो किस तरह से बना हुआ है, उसकी वर्किंग किस तरह से काम करता है, और उसके एप्लीकेशन, एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो हम लोग बात करते हैं Orific meter के बारे में। इसको हम कहते हैं वेरिएबल हेड मीटर भी कहते हैं। इसका प्रिंसिपल देख लेते हैं। तो ये जो है बर्नौली थ्योरम पे काम करता है। हाँ, जब किसी पॉइंट पे जो वेलोसिटी हेड इंक्रीज होता है तो वहाँ पे प्रेशर हेड ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाता है, और जो प्रेशर हेड में डिफरेंस होता है डेल्टा एच, उसको हम लोग जो है मैनोमीटर की हेल्प से कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अगर किसी प्लेस पे जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो वहाँ पे फ्लूइड की वेलोसिटी क्या होगी, उसको कैलकुलेट करने के लिए जो फार्मूला है वो क्या है, U O is equal to C O under root two G delta H. इस प्लेस पे यू ओ क्या है, velocity of the fluid at the point of orific meter. C O क्या है, ये हमारा ओरिफिक कांस्टेंट है या इसको हम कांस्टेंट कह सकते हैं। और डेल्टा एच क्या है, ये difference in the head from manometer, या हम इसको आसान भाषा में प्रेशर हेड में डिफरेंस को भी कह सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में। तो इसका जो डायग्राम है वो मैंने आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश किया है। यहाँ पे जिस पाइपलाइन में हमको प्रेशर डिफरेंस को कैलकुलेट करना होता है या फ्लो ऑफ फ्लूइड को कैलकुलेट करना होता है, rate of flow of fluid को कैलकुलेट करना होता है, उसमें हम इसको अटैच कर देते हैं ऑरिफिक जो है मीटर को। इसमें एक कनेक्टेड रहता है जो है मोनोमीटर। अब यहाँ पे जो ऑरिफिक प्लेट है उसको हम वो जैसे जैसे प्रेस करते हैं तो यहाँ पे एक क्रिएट होती है वेना कॉन्ट्रैक्टा, जिसके थ्रू जो है जो पाइप का डायमीटर है वो कम होता जाता है और जो प्रेशर हेड में डिफरेंस आता है उसको हम लोग मैनोमीटर के थ्रू कैलकुलेट कर लेते हैं। हाँ, तो ऑर्फिक जो मीटर होता है, orifice meter is considered to be a thin plate with a sharp aperture. इसमें एक थिन प्लेट होती है दोनों साइड, उसमें शार्प अपर्चर होता है। Orifice plate is placed between long straight pipe. ये लॉन्ग स्ट्रेट जो पाइप होती है जहाँ पे हमको प्रेशर डिफरेंस कैलकुलेट करना है, फ्लो ऑफ फ्लूइड का रेट जो है कैलकुलेट करना है, वहाँ पे हम इसको अटैच कर देते हैं और इसमें हम एक अटैच कर देते हैं मैनोमीटर को ए और बी के बीच में। अब हम लोग बात करते हैं कि ये काम कैसे करता है। तो it measure the variation in the pressure. ये जो है प्रेशर के वेरिएशन को जो है मेजर करता है। और जब एक फ्लूइड जो है, when fluid stream pass through the orifice, velocity of the fluid at point B increases. Means जब कोई लिक्विड ऑर्फिक से पास होता है तो बी पॉइंट पे लिक्विड की वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है। वो जब भी हम कोई पाइप को दबाते हैं तो क्या होता है कि जो लिक्विड है वो तेजी से फ्लो दूर तक फ्लो करता है, तो वहाँ पे वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है। जब वेलोसिटी इंक्रीज होती है तो क्या होता है, pressure head at the point A is higher than the point B. तो क्या होता है कि प्रेशर हेड जो है वो पॉइंट ए पे हाई हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे लिक्विड अक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाता है और पाइप की वॉल पे प्रेशर क्रिएट करना स्टार्ट कर देता है। और पॉइंट बी पे क्या है, प्रेशर आगे की ओर वो ट्रेवल करने की स्पीड से कोशिश करता है और यहाँ पे प्रेशर कम हो जाता है। तो जो पॉइंट बी पे प्रेशर जो है कम हो जाता है कंपेयर टू पॉइंट ए के। The difference in pressure head delta H is recorded by the manometer. तो जो प्रेशर हेड में डिफरेंस आता है या प्रेशर में जो डिफरेंस आता है उसको हम मैनोमीटर के थ्रू आसानी से निकाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें अप्लाई करते हैं बर्नौलीज थ्योरम को। तो इस इक्वेशन को जब हम अप्लाई करते हैं तो हमें जो इक्वेशन प्राप्त होती है वो क्या होती है, under root U O square minus U A square is equal to C O under root two G delta H. ये इक्वेशन कैसे प्राप्त हुई इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे कि ये बर्नौलीज थ्योरम से ये इक्वेशन कैसे आई। तो इसमें क्या है, यू ओ क्या है, velocity of the fluid at the orifice. Orifice पे फ्लूइड की या लिक्विड की वेलोसिटी क्या है। यू ए क्या है, U A velocity of the fluid at the point A. Point A पे फ्लूइड की जो वेलोसिटी है वो हमारा यू ए हो जाता है और जो आपका यू ओ है वो पॉइंट बी पे लिक्विड की वेलोसिटी क्या है वो रहती है। ठीक है, सी ओ क्या है, कांस्टेंट है और delta H, difference in head है। ठीक है, अब हम लोग अगर ये कहें कि अगर हम, अ, अ, किसी पाइप का जो, अ, ये Orific meter के थ्रू अगर हम उसका जो कॉन्स्ट्रिक्शन है वो वन फिफ्थ कर देते हैं तो क्या होता है, वहाँ पे जो है यू ए की जो वैल्यू है वो निग्लिजिबल हो जाती है। तो यहाँ पे हम इस इक्वेशन को वो लिख सकते हैं U O is equal to C O under root two G delta H. Means अगर पाइप का जो डायमीटर है वो टेन सेंटीमीटर है और आप उसको Orific meter के थ्रू उसको कॉन्स्ट्रिक्ट करके अगर, अ, दो सेंटीमीटर के नीचे ले आते हैं तो, अ, जो उसका डायमीटर है वो वन फिफ्थ हो जाता है। तो उस कंडीशन पे यू ए जो है वो आपका जीरो हो जाएगा। तो जो हमें इक्वेशन प्राप्त होगी वो क्या होगी, U O is equal to C O under root two G delta H. अब हम देख लेते हैं कि ये इक्वेशन हमें एक्चुअली में कहाँ से प्राप्त हुई। तो इसका हम देख लेते हैं मैथमेटिकल ट्रीटमेंट। तो ये है आपकी बर्नौलीज इक्वेशन। अ, अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन है तो हमारे बर्नौली के, अ, जो वीडियो है उसमें उसको आप, अ, देख के इसको आसानी से समझ सकते हैं। तो हम यहाँ पे कुछ अजम्पशंस कर लेते हैं। वो जैसे कि जो पाइप है वो हमारी हॉरिजेंटल है, हॉरिजेंटल होने के कारण जो पोटेंशियल एनर्जी है एक्स वो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगी। हम ये मानते हैं कि फ्रिक्शन लॉस एफ जो है वो यहाँ पे जीरो है। हम ये मान, अ, इस पाइपलाइन में कहीं पे भी कोई पंप नहीं अटैच है तो जो हमारी वैल्यू डब्ल्यू की है वो भी जीरो हो जाएगी और जो हमारा फ्लूइड है वो सेम है, इसलिए रो ए और जो है रो बी जो कि बर्नौलीज थ्योरम में था वो भी रो में कन्वर्ट हो जाएगा। मीन्स लिक्विड एक ही है तो उसका डेंसिटी भी एक ही होगी। तो ये इक्वेशन जो हमारी थी बर्नौलीज की वो जो है मॉडिफाई होके ये हो जाएगी P A upon G rho plus U A square upon two G is equal to P B G rho plus U B square upon two G. अब इस इक्वेशन में हम क्या करते हैं कि जो हमारा पी बी है इसको हम इस साइड शिफ्ट करते हैं और इसको इस साइड शिफ्ट करते हैं। तो क्या होगा कि P A upon G rho minus P B upon G rho is equal to U B square upon two G minus U A square upon two G. अब यहाँ पे हम देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हम इसमें से कॉमन निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो है जी और रो दोनों में कॉमन है, तो यहाँ पे हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो ये हो जाएगा one upon G upon one upon zero, अब ब्रैकेट में आ जाएगा P A minus P B, ये इक्वल हो जाएगा। अब देखते हैं इसमें से हम क्या चीज़ कॉमन निकाल सकते हैं, तो इसमें हम टू जी जो है कॉमन निकाल सकते हैं, तो ये बाहर आ जाएगा। तो इक्वेशन हो जाएगी one upon two G bracket में U B square minus U A square. अब हम, अ, इसको यहाँ शिफ्ट कर देते हैं और इसको यहाँ शिफ्ट कर देते हैं, तो इक्वेशन को हम इस तरह से लिख सकते हैं। अब हम यहाँ पे जो टू जी है उसको इस साइड शिफ्ट कर देंगे, तो क्या होगा कि U B square minus U A square is equal to two G G rho और ब्रैकेट में P A minus P B हो जाएगा। अब जो डेल्टा पी जी रो है ये हमारा प्रेशर हेड कहलाता है प्रिंसिपल ऑफ स्टैटिक्स के कारण। तो ये जो हमारी इतनी चीज़ है ये कन्वर्ट हो जाएगी एच में, डेल्टा एच में। तो ये इक्वेशन हमें जो प्राप्त होगी, हेलो, वो इक्वेशन क्या होगी, U B square minus U A is equal to two G delta H. अब हम इसका दोनों साइड अंडर रूट कर देते हैं। अंडर रूट करने पे इसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। इक्वेशन हमारी जो है मॉडिफाई हो जाएगी और जहाँ पे यू बी है वहाँ पे हम यू ज़ीरो को पुट कर देंगे क्योंकि ये जो है Orific meter की वेलोसिटी है। हाँ, तो जो हमें इक्वेशन प्राप्त होगी अब वो क्या हो जाएगी, under root U O square minus U A square is equal to C O two G delta H. इस प्लेस पे सी ओ क्या है, ये एक कांस्टेंट है। अगर हम जो है पाइपलाइन को वन फिफ्थ कर देते हैं तो यू ए जो है वो जो है निग्लिजिबल हो जाएगा। अगर हम इस पाइपलाइन पे जो है इसके कंपैरिजन में यहाँ का जो डायमीटर है वो वन फिफ्थ कर देंगे तो हम ये समझेंगे कि यहाँ पे जो लिक्विड की वेलोसिटी है वो अप्रॉक्सीमेटली जीरो है, क्योंकि यहाँ से बहुत कम फ्लूइड फ्लो कर रहा है और इस वजह से यहाँ पे लिक्विड अक्यूमुलेट हो जाएगा, यहाँ से लिक्विड को वो निकलने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पे जो वेलोसिटी है उसको हम जीरो कर देते हैं, तो ये हमारा यू ए जो है वो जी, जीरो हो जाएगा। तो हम इस इक्वेशन को अब कैसे लिख सकते हैं, U zero is equal to C O under root two G delta H. और इसी इक्वेशन को हमने यहाँ पे वो लिखा था U zero U O is equal to C O under root two G delta H. तो इस तरह से हम ये इक्वेशन को डेराइव कर सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे इसके एप्लीकेशन के बारे में। हाँ, तो इसका पहला एप्लीकेशन क्या है, velocity difference and velocity at point A and B can be measured by this apparatus. उसके बाद जो इसका दूसरा एप्लीकेशन क्या है, volume of the liquid flow per hour can be calculated. इसमें हम कितना लिक्विड एक घंटे में फ्लो कर रहा है उसको भी कैलकुलेट कर सकते हैं। Okay friends and my dear student, आपको ये, अ, टॉपिक समझ में आया होगा। अगर कोई कंफ्यूजन है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको जो है लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और घर पे रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।